Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter Everyday. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे BEd fourth semester. According to Kanpur University BEd fourth semester में जो PAPER 1 है आपका, भारत में शिक्षा प्रणाली का विकास एवं इसकी चुनौतियां, development of education system in India and its challenges, इसकी क्लासेस कंटिन्यू हैं एंड इसके हम लोग 10 क्लासेस कर चुके हैं, यानी कि 10 CHAPTER कंप्लीट कर चुके हैं। एक क्लास में हमने एक CHAPTER को फिनिश किया है। ठीक है, objective subjective both type content हम लोग स्टडी कर रहे हैं। तो आज हम लोग पढ़ेंगे CHAPTER नंबर हमारा रहेगा 11। ठीक है, और ये जो आप सामने देख पा रहे हैं हमारे जो नोट्स हैं, ये पेड स्टूडेंट को फॉरवर्ड किए जाते हैं। अगर आपने अभी तक हमारी पेड नोट्स नहीं लिए हैं तो ले सकते हैं। और हमारे नोट्स लेने के बाद आपको किसी प्रकार की कोई किताब नहीं खरीदनी है, कोई मॉडल PAPER नहीं लेना है, कोई इजी नोट्स नहीं लेना है। हमारे नोट्स लेने के बाद पूरी जिम्मेदारी हमारी यानी कि Smarter EveryDay की हो जाती है एंड आप बहुत अच्छा कर पाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा जो CHAPTER है, CHAPTER नंबर 11 रहने वाला है, जिसमें हम लोग सैडलर कमीशन को डिस्कस करेंगे। कर्जन की शिक्षा नीति हमने पिछली क्लास में डिस्कस किया था। देखिएगा, सैडलर कमीशन की बात करेंगे। नोट्स लेने के लिए हमारा नंबर नोट कर लीजिए आप, 9628182649। बहुत सारे स्टूडेंट्स जुड़े हैं, आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ठीक है, इस नंबर पे Whatsapp मैसेज करके नोट्स की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। ब्रिटिश भारत में समय समय पर विभिन्न नियमों, अधिनियमों तथा आयोगों द्वारा प्राथमिक स्तर से लेकर के उच्च स्तर तक, कहां से? प्राथमिक स्तर से लेकर के कक्षा 1 से 5 तक, कक्षा 1 से 5 से लेकर के प्राथमिक स्तर से लेकर के उच्च स्तर तक विभिन्न सुझाव प्रेषित किए गए और इनके माध्यम से नवीन व्यवस्था लागू करने का प्रयास भी किया गया। आगे बात करेंगे सन 1882 में। बात कब की है? सन 1882 में लॉर्ड रिपन ने भारतीय शिक्षा आयोग का गठन किया। नोट कर लीजिए, आपसे पूछा जाएगा ऑब्जेक्टिव में, पूछेगा कि भारतीय शिक्षा आयोग का गठन किसने किया? लॉर्ड रिपन ने किया। कब किया? 1882 में किया। यद्यपि इसमें सर्वाधिक ध्यान प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में दिया गया। सबसे अधिक ध्यान किस पर दिया गया? प्राथमिक शिक्षा पर दिया गया। फिर भी उच्च शिक्षा के उन्नयन के लिए, उच्च शिक्षा की उन्नति के लिए भी कुछ सुझाव दिए गए। उसके उपरांत लॉर्ड कर्जन ने सन 1902 में भारतीय विश्वविद्यालय आयोग का गठन किया। भारतीय विश्वविद्यालय आयोग का गठन किसने किया? लॉर्ड कर्जन ने किया। किस सन में किया? तो 1902 में किया। ओके, और उन सिफारिशों के आधार पर भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 पारित किया गया। इस आयोग के द्वारा वास्तविक रूप में कुछ सुधार दृष्टिगत हुए, जैसे भारतीय विश्वविद्यालयों के प्रशासनिक ढांचे का पुनर्गठन भी हुआ और शिक्षण कार्य भी आरंभ हुए। इस तरीके से और भी कई सारे कार्य किए गए। फिर आगे चलकर हुआ क्या कि 1911 और 13 की नीति में उच्च शिक्षा से संबंधित अनेक निर्णय लिए गए, किंतु एक वर्ष के बाद ही प्रथम विश्व युद्ध यानी कि 1914 आरंभ हो गया। 1911-13 जो था, 1911 और 13 की नीति में क्या हुआ कि उच्च शिक्षा से संबंधित अनेक निर्णय लिए गए, लेकिन एक वर्ष के बाद विश्व युद्ध 1914 में शुरू हो गया। समस्त शैक्षिक निर्णय केवल कागज के टुकड़े मात्र बनकर के रह गए। जो भी निर्णय, जो भी नीतियां, रूल्स जो भी निर्धारित किए गए थे वो सारे कागज के टुकड़े बनकर के रह गए, कागज में ही सिमट करके रह गए, वो अप्लाई नहीं हो पाए, उन पर काम नहीं हो पाया। किंतु युद्ध समाप्त होने के उपरांत पुनः सरकार ने इस ओर ध्यान केंद्रित किया। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में सुधार करने के लिए विचार विमर्श हो ही रहा था कि सन 1916 में बंगाल प्रांत के शिक्षा संचालक सर आशुतोष मुखर्जी ने सरकार को कलकत्ता विश्वविद्यालय की समस्याओं से अवगत कराया। क्या जो उच्च शिक्षा है, विश्व युद्ध समाप्त होने के बाद क्या हुआ कि सरकार ने फिर से जो भी रूल, जो भी नियम, जो नीति पहले निर्धारित की गई थी उस पर विचार विमर्श करना शुरू किया। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में भी कुछ बेहतर करने का प्रयास किया जा रहा था, विचार विमर्श हो रहा था। और फिर हुआ क्या कि 1916 में बंगाल प्रांत के जो शिक्षा संचालक थे सर आशुतोष मुखर्जी, उन्होंने सरकार के को कलकत्ता विश्वविद्यालय की समस्याओं से अवगत कराया। ठीक है, उस समय कलकत्ता विश्वविद्यालयों में छात्रों की संख्या बहुत अधिक हो गई थी तथा अन्य समस्याएं जैसे कुछ विषयों में स्नातकोत्तर कक्षाएं आरंभ करना, अनुशासन और संबद्ध महाविद्यालयों से संबंधित समस्याएं इत्यादि सामने आ रही थी। अतः हुआ क्या, उपकल उप कुलपति व शिक्षा संचालक सर आशुतोष मुखर्जी ने इन सभी कठिनाइयों को सरकार के समक्ष प्रस्तुत किया, सरकार के समक्ष सारी प्रॉब्लम्स जो थी उनको रखा। फलस्वरूप तत्कालीन शासन के द्वारा, उस समय जिनका भी शासन था उसके माध्यम से 14 सितंबर 1917 को लीड्स विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर माइकल सैडलर की अध्यक्षता में कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग की नियुक्ति की गई। नोट कर लीजिए, क्वेश्चन आपसे पूछेगा कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग की नियुक्ति किसने की, किसकी अध्यक्षता में इसकी नियुक्ति हुई, तो इसकी अध्यक्षता कर रहे थे डॉक्टर माइकल सैडलर। ओके, किस सन में हुई, तो 1917 में हुई। इस आयोग के अध्यक्ष सैडलर थे, जिनका नाम डॉक्टर माइकल सैडलर थे था। इसे सैडलर कमीशन 1917 के नाम से भी संबोधित किया जाता है। ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई। आइए आगे समझते हैं। रिकमेंडेशंस क्या थी सैडलर कमीशन की, सिफारिशें क्या थी, देखिएगा आप।
सैडलर कमीशन की नियुक्ति के पूर्व, जब सैडलर आयोग की नियुक्ति नहीं हुई थी उससे पहले भारत में 1913 की नीति के अनुरूप माध्यमिक स्तर की इंटरमीडिएट कक्षाओं को विश्वविद्यालयी प्रशासन के साथ ही संलग्न करके संचालित किया जा रहा था। किंतु कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग ने यह अनुभव किया कि इंटरमीडिएट कक्षाओं को विश्वविद्यालयों से अलग कर, यानी कि जो इंटरमीडिएट कक्षाएं हैं वो विश्वविद्यालयों से अलग कर देनी चाहिए, जबकि पहले साथ में ही संचालित की जा रही थी। अतः आयोग ने सर्वप्रथम पहली बार माध्यमिक शिक्षा में सुधार करना पहली आवश्यकता बताया कि माध्यमिक शिक्षा में सुधार करना क्या है, पहली आवश्यकता है। और इस संबंध में सुधार हेतु सुझाव दिए। आयोग ने मुसलमानों और स्त्री शिक्षा के संबंध में भी सुझाव प्रस्तुत प्रस्तुत किए थे। आयोग के द्वारा कुछ सुझाव इस प्रकार हैं जो हम अब समझेंगे। माध्यमिक शिक्षा के लिए आयोग ने क्या सुझाव दिए देखिएगा। विश्वविद्यालय में प्रवेश केवल इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तीर्ण करने के उपरांत ही मिले, ना कि मैट्रिक के बाद। पहले क्या था कि मैट्रिक के बाद भी विश्वविद्यालय में प्रवेश मिल जाता था, लेकिन अब यहाँ पे सुझाव ये दिया गया कि जब तक बारह जब तक बालक इंटरमीडिएट नहीं कर लेगा, ट्वेल्थ नहीं कर लेगा, उसको विश्वविद्यालय में प्रवेश नहीं मिलेगा। प्रत्येक प्रांत में माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की स्थापना की जाए। इंटरमीडिएट और विश्वविद्यालयी कक्षाओं का संचालन अलग होना चाहिए। स्नातक पाठ्यक्रम तीन वर्ष का होना चाहिए, यानी कि जो आप ग्रेजुएशन करते हैं, बीए, बीएससी, बीकॉम करते हैं। माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षकों के वेतन में वृद्धि की जानी चाहिए और माध्यमिक शिक्षा में गुणात्मक उन्नति भी की जानी चाहिए। ये सुझाव दिए गए थे माध्यमिक शिक्षा के द्वारा, सॉरी माध्यमिक शिक्षा के लिए ये सुझाव थे आयोग के। अच्छा, अब आयोग ने उच्च शिक्षा के लिए क्या सुझाव दिए उनको समझते हैं। विश्वविद्यालयों को स्वायत्तता प्रदान की जाए और सरकारी नियंत्रण कम और लचीला हो, ठीक है, यानी कि सरकार का कंट्रोल कम हो, लचीला हो। लचीले का मतलब ये है कि जरूरत पड़ने पर हम उसमें कुछ अपना ऐड कर सकें, कुछ उसमें से निकाल सकें, है ना। विश्वविद्यालयों को माध्यमिक शिक्षा के उत्तरदायित्व से मुक्त किया जाना चाहिए। विश्वविद्यालयों का कार्यक्षेत्र सीमित किया जाए, यद्यपि गुणात्मक विकास होना चाहिए। विश्वविद्यालय में एक शैक्षिक परिषद हो। विश्वविद्यालय के प्रशासनिक नियम सरल होने चाहिए और स्पष्ट होने चाहिए। विश्वविद्यालयों के आंतरिक प्रशासन के लिए सीनेट के स्थान पर कोर्ट और सिंडिकेट के स्थान पर कार्यकारिणी परिषद का गठन किया जाना चाहिए। ये सारे सुझाव आयोग ने उच्च शिक्षा के लिए दिए थे। ओके, अब कलकत्ता विश्वविद्यालय के संबंध में आयोग के क्या सुझाव थे उनको समझते हैं, फिर उनके गुण और दोष की चर्चा करेंगे।
देखिए, कलकत्ता विश्वविद्यालय के संबंध में क्या सुझाव थे। विश्वविद्यालय के विकास के लिए आयोग ने गहन अध्ययन के उपरांत कुछ सुझाव दिए। नंबर एक तो ढाका, यानी कि वर्तमान में बांग्लादेश जो है वो ढाका के नाम से जाना जाता था, उसमें शीघ्र ही आवासीय शिक्षण विश्वविद्यालय की स्थापना की जानी चाहिए, जिससे कलकत्ता विश्वविद्यालय में छात्रों की संख्या पर कुछ नियंत्रण हो। उस समय ढाका भारत के बंगाल प्रांत का ही एक भाग था। उस समय जो ढाका था वो भारत के जो बंगाल प्रांत है, जो बंगाल देश है, जो बंगाल प्रदेश है, उसका ही एक भाग था। कलकत्ता विश्वविद्यालय को एक आदर्श विश्वविद्यालय के रूप में विकसित किया जाना चाहिए। कलकत्ता नगर में स्थित प्रत्येक महाविद्यालय को विश्वविद्यालय से जोड़ करके स्तर में सुधार लाने का प्रयास करना चाहिए, सुधार किया जाना चाहिए। कलकत्ता विश्वविद्यालय से संबद्ध कलकत्ता से बाहर के महाविद्यालयों को इस प्रकार विकसित किया जाए कि भविष्य में उन्हें नए विश्वविद्यालयों का रूप दिया जा सके। विश्वविद्यालय को माध्यमिक शिक्षा के उत्तरदायित्व से पूर्णतया मुक्त कर देना चाहिए। ये सुझाव दिए गए थे कलकत्ता विश्वविद्यालय को लेकर के आयोग के द्वारा। अब ये जो सैडलर कमीशन, जो सैडलर आयोग था, इसके कुछ गुण थे और कुछ इसमें कमियां भी थी, उनको समझ लेते हैं। प्रत्येक प्रांत में माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का निर्माण करना, ये सैडलर आयोग की का एक बहुत बड़ा गुण था कि वो चाहता था कि प्रत्येक प्रांत में, हर प्रदेश में एक माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की स्थापना की जाए। विश्वविद्यालयों को स्वायत्तता प्रदान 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 की जाए। अंग्रेजी और गणित को छोड़ करके समस्त विषयों का शिक्षण मातृभाषा के द्वारा होना चाहिए। आप अंग्रेजी को छोड़ दीजिए क्योंकि वो तो है ही दूसरी लैंग्वेज, मैथमेटिक्स को छोड़ दीजिए, बाकी जो भी सब्जेक्ट है वो आप बच्चों को उनकी अपनी मदर टंग में सिखाइए, मातृभाषा में सिखाइए। विश्वविद्यालयों में कोर्ट और कार्यकारिणी परिषदों का निर्माण करना, प्राध्यापकों को उचित अधिकारों की प्राप्ति, विश्वविद्यालयों में विभागों की स्थापना होना, विश्वविद्यालय में व्यावसायिक शिक्षा की उपयुक्त व्यवस्था होना, विश्वविद्यालय में शारीरिक शिक्षा विभागों की स्थापना होना, ये सारे ही सैडलर आयोग के गुण थे। अब हम बात करते हैं सैडलर आयोग के दोष क्या थे, क्या कमियां थी सैडलर आयोग में। भारतीय विश्वविद्यालयों की वित्तीय व्यवस्था के संबंध में कोई सुझाव नहीं दिए गए थे। भारतीय विश्वविद्यालयों की वित्तीय व्यवस्था के संबंध में कोई सुझाव नहीं दिए गए थे। नवीन विश्वविद्यालयों की स्थापना भारत जैसे विशालतम देश के अनुपात में बहुत जा बहुत ही कम थी, अत्यल्प यानी बहुत कम थी। भारत जैसे निर्धन देश उस समय में, उस काल में जो है भारत जैसे निर्धन देश के लिए आवासीय विश्वविद्यालयों के गठन का सुझाव न्यायसंगत भी नहीं था। कलकत्ता विश्वविद्यालय का संगठन लंदन विश्वविद्यालय की तर्ज पर करने का सुझाव दिया गया, जो भारतीय संस्कृति और ज्ञान विज्ञान की पूर्णतया अवहेलना भी करता है। तो इस तरीके से ये सैडलर आयोग के कुछ दोष थे। तो हमने सैडलर आयोग को बहुत अच्छे तरीके से समझ लिया। आइए अब हम इसके कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को करते हैं। जो नेक्स्ट क्लास आपकी रहेगी उसमें हम वर्धा शिक्षा योजना को समझेंगे। देखिए CHAPTER 11 हम लोग सैडलर कमीशन पढ़ रहे थे, है ना। अब इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कर लेते हैं। जो भी क्वेश्चंस हैं इनमें आंसर पहले से टिक इसलिए है, पहले से इसलिए आंसर इसमें जो है कि दिया गया है क्योंकि ये जो पीडीएफ होती है ना वो पेड स्टूडेंट को फॉरवर्ड की जाती है। पेड स्टूडेंट वो होते हैं जो फीस पे करके नोट्स लेते हैं हमसे, ठीक है। तो उनको ये प्रोवाइड कराया जाता है, उनको ऑब्जेक्टिव Subjective दोनों टाइप से Content दिया जाता है ताकि बच्चा पूरी तरीके से वेल प्रिपेयर्ड हो। एग्जाम चाहे ऑब्जेक्टिव हो जाए या Subjective हो जाए, स्टूडेंट को किसी प्रकार की समस्या ना हो, ठीक है, पूरा ध्यान रखा जाता है। बाकी 90% चांस है आपका एग्जाम ऑब्जेक्टिव ही होगा। भारत में माध्यमिक शिक्षा बोर्डों की स्थापना का सुझाव किस आयोग ने दिया था? तो भारत में माध्यमिक शिक्षा बोर्डों की स्थापना का सुझाव देने वाला कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग था। कौन था? कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग ने यह सुझाव दिया था कि भारत में माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की स्थापना प्रत्येक प्रांत में की जानी चाहिए। सरकार ने कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग का गठन कब किया? सरकार ने कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग का गठन सन 1917 में किया था। कब किया था? सन 1917 में किया था। विश्वविद्यालयी विश्वविद्यालयी शिक्षा में सुधार करने के लिए भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 किसने पारित किया? कर्जन ने पारित किया। किसने? कर्जन ने, ठीक है। लॉर्ड कर्जन की शिक्षा नीति आपने पढ़ी होगी। सन 1916 में कलकत्ता विश्वविद्यालय में कितने स्नातकोत्तर विभाग खोले गए? <coughs> सॉरी, कलकत्ता विश्वविद्यालय में जो स्नातकोत्तर विभाग थे वो दो खोले गए थे। कितने खोले गए थे? दो खोले गए थे। Option A is the right one over here. Next question कहता है विश्वविद्यालय में अध्ययन बोर्डों व शैक्षिक परिषदों के गठन का सुझाव किस आयोग ने दिया था? इसका सुझाव देने वाला कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग था। कौन? कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग था। कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग के अध्यक्ष कौन थे? माइकल सैडलर। कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग जो था वो किस किन, किसकी अध्यक्षता में गठित हुआ? डॉक्टर माइकल सैडलर की अध्यक्षता में गठित हुआ और अध्यक्ष भी कौन थे? माइकल सैडलर। कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग में सदस्यों की संख्या छह थी। कितनी संख्या थी? छह थे। सैडलर कमीशन के द्वारा किस शिक्षा समिति की नियुक्ति हुई? हर्टाग समिति की। सैडलर कमीशन के द्वारा किस शिक्षा समिति की नियुक्ति हुई? हर्टाग समिति शिक्षा समिति की नियुक्ति हुई। सैडलर कौन थे? सैडलर आपके लीड्स विश्वविद्यालय के कुलपति थे। सैडलर कौन थे? सैडलर लीड्स विश्वविद्यालय के कुलपति थे।
भारतीय विश्वविद्यालय के आंतरिक प्रशासन के लिए कार्यकारिणी परिषद के गठन का सुझाव किस आयोग ने दिया था? कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग ने दिया था। भारतीय विश्वविद्यालय के आंतरिक प्रशासन के लिए कार्यकारिणी परिषद के गठन का सुझाव किस आयोग ने दिया था? कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग ने दिया था। सैडलर कमीशन ने अपने प्रतिवेदन में संस्तुति की है किसकी? केवल कलकत्ता विश्वविद्यालय के संबंध में संस्तुति की है, या कलकत्ता और बंबई विश्वविद्यालय के संबंध में संस्तुति की है, या कलकत्ता, बंबई और मद्रास विश्वविद्यालय के संबंध में? तो सैडलर कमीशन ने इन सभी विश्वविद्यालयों के संबंध में अपनी संस्तुति की है। Option D is the right one over here. Next question कहता है सैडलर आयोग ने शिक्षक प्रशिक्षण के संबंध में जो सुझाव दिए थे वो क्या सुझाव दिए? प्रशिक्षित शिक्षकों को ही नियुक्त किया जाए, बात ये ठीक है, वेल ट्रेंड टीचर्स ही चाहिए। माध्यमिक और स्नातक स्तर पर शिक्षा शास्त्र विषय को सम्मिलित किया जाए, ये भी सैडलर आयोग ने शिक्षक प्रशिक्षण के संबंध में सुझाव दिया। महिलाओं के लिए भी शिक्षक प्रशिक्षण की समुचित व्यवस्था करनी चाहिए, ये भी सुझाव दिया गया, इसलिए ऑप्शन डी जो है आपका वो राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है उच्च शिक्षा के लिए आयोग के क्या सुझाव थे? उच्च शिक्षा के लिए आयोग के सुझाव थे विश्वविद्यालयों को स्वायत्तता प्रदान की जाए, विश्वविद्यालयों को माध्यमिक शिक्षा के उत्तरदायित्व से मुक्त किया जाए, विश्वविद्यालय के प्रशासनिक नियम सरल और स्पष्ट होने चाहिए। तो ये सभी प्रकार के जो हैं उच्च शिक्षा के लिए आयोग के सुझाव थे। तो प्यारे दोस्तों, ये हमने CHAPTER 11 आज क्लियर कर लिया, प्लेलिस्ट पूरी बनी हुई है एंड पूरा देख सकते हैं आप चैप्टर वाइज। नोट्स लेने के लिए आप हमें यहाँ WhatsApp मैसेज कर सकते हैं एंड क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।